मैं दो बच्चे तोड़ दिया।
भाई वहाँ पर आओ।
कोर्स कितने का है सर?
सात सौ निन्यानवे।
हेलो बच्चों नमस्कार। तो आप सब लोग कैसे हो? फटाफट लाइव आ जाओ जल्दी से। कमेंट बड़े कर दो।
चलो
चलो बच्चों आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे मज़े में होंगे। एक बार सभी का स्वागत है नयन सर केमिस्ट्री वाला क्लास में।
चलो
चलो भाई और जो भी बच्चा चैनल पे नया है अगर वो हमारा कोर्स लेना चाहता है ठीक है तो बिल्कुल आप हमारा ऐप डाउनलोड करें प्ले स्टोर में जाएँ लिखे GS planet classes Jaipur ठीक है बहुत ही सस्ता सा कोर्स है आप आराम से ले सकते हो।
ठीक है चलो
ठीक है बच्चों चलो तो आज सॉल्यूशन के क्वेश्चन हम सॉल्व सॉल्व करने वाले हैं। इसको दो या तीन डीटीएस में हम खत्म कर देंगे। आज का जो है आज का जो है वो है आपका थ्योरेटिकल कल जो चलेगा वो न्यूमेरिकल पोर्शन और लास्ट का पोर्शन चलेगा कॉन्सेप्चुअल ठीक है?
ठीक है? बिल्कुल।
बिल्कुल।
सब आ रही है।
गुड सर।
इवनिंग बिल्कुल।
बिल्कुल।
आ गया। आवाज़ आपकी अच्छे से आ रही है। इको आ रही है। अभी
अभी सही कर रहे हैं।
इको आ रही है। अब बताओ कैसी आ रही है? अब अच्छी आ रही है क्या बच्चों? क्या अब मेरी आवाज़ आप लोगों को अच्छे से आ रही है क्या? क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ अच्छे से आ रही है? आ रही है? इको है वॉइस वॉइस इको है, डबल वॉइस आ रही है। अब हो जाएगी, दो मिनट रुक जाओ। अभी देखो आ गई, आ रही है, बिल्कुल आ रही है। अब ठीक है, अब आ गया, अब आ गया, अब आ गया क्या भाई? चलो ठीक है। तो मेरे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं, बहुत बढ़िया, सबका वेलकम है। और फिर से अगर कोई नया बच्चा चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब करो और प्ले स्टोर पे जाओ, लिखो GS planet classes Jaipur, download करो और किसी भी भ्रम में मत आओ। ओके बच्चों, पहला सवाल, पहला सवाल ये है कि आपसे ये बोल रहा है कि कौन सी इकाई विलयन की सांद्रता के वाष्प दाब से संबंध को बताती है। वही बताओ, जिसने पढ़ रखा होगा, मैंने सॉल्यूशन अच्छे से पढ़ा रखा होगा। Concentration of solution with its vapour pressure, मतलब सिंपल सा क्वेश्चन है कि वेपर प्रेशर इन सब में से किसके संबंध को बताने की बात करता है। पूरा का पूरा चैप्टर इसी पे डिपेंड कर रहा है। बिल्कुल मेरे पास बलवंत का, प्रहलाद का, माया का। अच्छा आज की क्लास ठीक है, फोर फाइव, क्या फोर फाइव ऑप्शन कहाँ गया? मेरे को तो नहीं दिख रहा है, गजब कर रहा है। ठीक है, हेमराज का फर्स्ट आया है, प्रिया का ए आया है, ए ए। अच्छा, अधिकतर बच्चों का जो आंसर आ रहा है वो ए आ रहा है। अच्छा, वो गलती से लिख दिया होगा, टाइप हो गया होगा। और प्रहलाद का, बलवंत का, हेमराज, अंजलि, मोनिका।
मनीषा, बिल्कुल। तो यहाँ पे जितने बच्चे हैं उनका लगभग सबका आंसर जो आ रहा है वो ए आ रहा है। बहुत बढ़िया बेटा। और फटाफट यार शेयर तो कर दो कम से कम, है ना, नए हैं तो क्या हुआ, है ना भाई, शेयर कर दो फटाफट, शेयर कर दो सभी बच्चे। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, मोल अंश मोल फ्रैक्शन के होता है। क्लियर हो गया? ठीक है बच्चों, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं, देखते हैं। चलो ठीक है, अगला ढंग से पढ़ना। देखो थोड़े थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के लाइन टू लाइन के सवाल हैं, पहले इनको सॉल्व करेंगे, पहले एनसीईआरटी वाले, ठीक है ना। चलिए भाई, चलिए क्या है, कक्ष ताप पर शर्करा को जल में घोलने पर, ये तो इधर आ जा भाई, विलयन छूने पर ठंडा लगता है, इनमें से किस स्थिति में, मैं इसको थोड़ा सा छोटा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको पूरा सवाल दिखे। बोल रहा है कि किस स्थिति में शर्करा की विलीनता सर्वाधिक तेजी से होगी, मतलब कि भैया इसमें आपको सिंपल सा बताना है कि अगर किसी शुगर को घोलना है तो कैसे फास्ट होगा, ठीक है। बोल रहा है dissolving sugar in water at room temperature, बोल रहा है solution feel cool to touch, मतलब अगर आप सिंपल वाटर डालते हो अगर टेम्परेचर पे तो वो आपको ठंडा दिखाई देता है घोलने पर। ये बोल रहा है कि किस कंडीशन में ये शुगर बहुत ज्यादा घुलने लग जाएगा। मैं सही बताऊं ना, घर की मम्मी से पूछेगा तो ही बता देगी, बता दो जल्दी से। अगर मुझे शुगर को घोलना है तो बताओ भाई किसमें ज्यादा घुलेगा, ठंडे जल में शर्करा के क्रिस्टल, तो ठंडा जल तो हट गया, या तो गर्म जल में शर्करा के क्रिस्टल, या तो sugar crystal in hot water, या powdered sugar in hot water. Simple सा है, कॉमन सेंस लगा दो, कॉमन सेंस लगा दो। सब बच्चों का आंसर बी आ रहा है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ भाई, थोड़ा सा कॉमन बी आ रहा है, गजब। तुम्हारे कहने का मतलब क्या है मैं तुम्हें समझा देता हूं, देखना एक बार, मुझे इसका आंसर दे दो बस। ये रहा पानी, गर्म पानी, ये रहे शुगर के क्रिस्टल, और ये रहा दूसरा, ये रहा पानी, और ये बुरादा है, पाउडर है शुगर का। तुम खुद दिमाग लगाओ यार, कौन जल्दी घुल जाएगा बेटा? अरे बिल्कुल डी, एक बच्चे ने डी आंसर दिया है, दिमाग लगाओ, पाउडर जल्दी घुलेगा शक्कर का, या शक्कर के क्रिस्टल जल्दी घुलेंगे? पाउडर घुल जाएगा। अरे पीसी हुई चीनी नहीं आती क्या बेटा? डाल एक एक बार घुमा दे, घुल गई। लेकिन देख, शुगर को घोलने के लिए रात में दूध पीते हो ना, बहुत बार स्टर करना पड़ता है चम्मच से, स्पून से बहुत बार घुमाना पड़ता है। बिल्कुल बच्चों डी आंसर है। अरे समझ में आया कैसे सोचा है? कॉमन सेंस का सवाल था, बिल्कुल कॉमन सेंस यूज करना और कुछ नहीं था इसके अंदर। बिल्कुल बिल्कुल बच्चों, यहाँ जो आपका आंसर है वो क्या आएगा बच्चों? D, D was the correct answer हो जाएगा। बताओ भाई, बिल्कुल अब सभी बच्चों का जो आंसर आ रहा है वो डी आंसर आ रहा है। थोड़ा सा सोच समझ के आंसर करो, थोड़ा सा ढंग से पढ़ो, आराम से पढ़ो।
बोल रहा है साम्य अवस्था पर वाष्पशील द्रव विलायक में ठोस विलेय के घुलने की दर होती है। At equilibrium the rate of dissolution of a solid solute in a volatile liquid solvent is. बिल्कुल आंसर करो बेटा, आपको बताना है कब होगा ये काम। चलिए डू फास्ट। ठीक है, कर लोगे क्या? आंसर दो जल्दी से। यहां पे आ रहा है जीरो और डी तो आ चुका है, इसका आंसर बताओ मेरे को। आपको बताना है, मैं आपको समझा देता हूं। साम्य अवस्था पर वाष्पशील द्रव विलायक में ठोस विलेय के घुलने की दर क्या होगी? मतलब समझ जाओगे ना, वाष्पशील है और ठोस को घोल रहे हो उसके अंदर आप, तो बताओ किस पे डिपेंड करती है? ये नहीं आएगा, ये मैं आपको आंसर बता दूं, ध्यान रखना, इसको याद कर लेना। क्रिस्टलीकरण की दर के बराबर होती तभी वो बहुत, तो ध्यान रखना ये equal to the rate of crystallization, ये आप याद कर लेना। ये बहुत, ये सबके गलत ही आएगा, ये किसी का सही नहीं आएगा, तो इसको आप याद रख लेना। ठीक है बेटा, ठीक है, इस सवाल को आप याद करना, ध्यान रखना इस क्वेश्चन को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत बढ़िया सवाल है। एक बीकर में आपने देखो भाई क्या बोल रखा है, ये आपने एक बीकर है ए है, उसमें कोई विलयन है, विलयन का नाम क्या बोल रखा है इसने, ए। इसमें ए की थोड़ी सी मात्रा और मिला दी, मतलब इस ए में और ए मिला दिया और ये पदार्थ अवक्षेपित हो जाता है। ये विलयन कौन सा है, मतलब बोल रहा है कि अगर आपने बीकर ले रखा है, इसमें एक, एक ए सॉल्यूशन है, ठीक है ना, उसमें अगर आपने ए मिला दिया तो उसका प्रेसिपिटेट, उसका अवक्षेपण हो जाता है। तो आपको बताना है उस सॉल्यूशन का नाम कौन सा है, संतृप्त, अति संतृप्त, असंतृप्त या सांद्र। चलिए फास्ट रिप्लाई कीजिए बच्चों। चलिए तुक्का नहीं मारना है, ठीक है तुक्का मार लो, अच्छी बात है, इसका सॉल्व करके दिखा दो मेरे को। अरे देखो बेटा, आपको आपने पढ़ रखे होंगे तीनों के तीनों, संतृप्त सैचुरेटेड क्या होता है, अति संतृप्त क्या होता है और असंतृप्त क्या होता है। देखते कौन बताएगा। बी, सीमा ने बी आंसर दिया है, मुस्कान ने सी दिया है, नीतू ने सी दिया है, ड्रीम एके ने सी दिया है। अरे घुल नहीं गया है, अवक्षेपण हो गया बेटा, अवक्षेपण हो गया। संतृप्त में देखो क्या होता है, घुलना बंद हो जाता है, घुलेगा नहीं, घुलेगा नहीं, नॉट सॉल्युबल। अति संतृप्त, असंतृप्त में क्या होगा, घुल जाएगा, घुलेगा।
और घुल जाएगा और इसके अंदर सॉल्युबल हो जाएगा। अति संतृप्त में ध्यान रखना अवक्षेप बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? अवक्षेप, अनसेचुरेशन हो जाता है या फिर सुपर सैचुरेटेड बोलते हैं, सुपर सैचुरेटेड, याद रख लेना, ठीक है। सब डेफिनेशन का है, सेकंड वाले आंसर सही है, आज तो बहुतों के गलत हैं। सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ तो रखा है, ढंग से पढ़ो तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। आज पहला है एनसीईआरटी एग्जाम्पल, ठीक है। कल पढ़ेंगे न्यूमेरिकल बेस पूरा, थर्ड पढ़ेंगे कॉन्सेप्चुअल पूरा, ठीक है ना। तीन पार्ट में इसको खत्म करेंगे। आज का थोड़ा हार्ड रहेंगे क्वेश्चन, बिल्कुल मेरा राइट है सर, ठीक है। रहना क्वेश्चन को देखते रहना कि ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन गलत मत होने देना, बिल्कुल। ये चाहो तो आप एनसीईआरटी में पढ़ लेना, उस पूरा का पूरा वहां पे लिख रखा है संतृप्त क्या होते हैं, असंतृप्त क्या होते हैं, असंतृप्त अति संतृप्त क्या होते हैं, सैचुरेटेड, सुपर सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड क्या होते हैं, सब लिख रखा है, ठीक है ना। मारा सही था, सबका सही था, क्वेश्चन तो सबके सही हो जाते हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हो तुम। नेक्स्ट आ जाओ, देखो क्या बोल रहे हैं, ये बोल रहा है द्रव विलायक की निश्चित मात्रा में घुल सकने वाले ठोस विलेय की अधिकतम मात्रा निर्भर नहीं करती, इस पर डिपेंड नहीं करती है। ये क्या बोल रहा है, देखो मान लो मेरे पास कोई एक लिक्विड सॉल्यूशन है, एक द्रव्य विलायक है, लिक्विड सॉल्वेंट है, मुझे इसमें किसको घोलना है, सॉलिड को घोलना है। तो ये बोल रहा है कि जब ये घुलेगा तो किस पे डिपेंड नहीं करेगा, बता दो भाई। सर मेरा फर्स्ट डे आज, बिल्कुल सबका स्वागत है। चार में से तीन सही थे, बहुत बढ़िया, बिल्कुल वो एक गलत होना भी था भाई, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे भी एग्जाम में आएंगे ना जो गलत हो जाएंगे आपके, ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन कल ढंग से पढ़ के आना, कल होगा न्यूमेरिकल बेस पूरा बढ़िया तरीके से, बिल्कुल खत्म करेंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो यार। बिल्कुल ये सबसे बढ़िया सवाल है, ऐसे सवाल एग्जाम में देखो आते हैं। बिल्कुल अनिल का, दुष्यंत का, पूजा का, ड्रीम, तनिषा, विष्णु, सीवी, कुमार, बिल्कुल खत्म कर देंगे। सी सी, हाँ भाई बिल्कुल प्रेशर पे नहीं करता, बिल्कुल। एक बात बताओ यार, सॉलिड है, सॉलिड पे क्या प्रेशर लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन गैस पे फर्क पड़ता है। किस पे? अगर गैस होता तो फर्क पड़ता, यहाँ तो क्या है, सॉलिड है। बिल्कुल देखो टेम्परेचर, बिल्कुल टेम्परेचर करेगा ना यार। एक बात बताओ यार, मैंने एक, एक, एक ग्लास पानी लिया, उसमें मैंने शुगर डाल दी, मुझे उसको घोलना है। चाशनी बनाते हुए देखा मम्मी को कभी? तो देखो वो फ्लेम लगा देते हैं, वो अपना चूल्हा ऑन कर देते हैं, फिर उससे पकाते हैं और फिर देखो चाशनी बनती है। मतलब टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी हो लेता तो बढ़ेगी। समझ में आ गई बात? तो हम बिहार से हैं। अरे भैया तोहरो स्वागत है, खूब बढ़िया तरीके से पढ़ाई करा, कोनो टेंशन वाली बात ना, समझ गई? कोनो टेंशन नहीं, हमके बताइया, हम तुम्हारा पूरा मदद करब। हैं और भी कोई कहीं से है क्या? टेंशन ना लो, बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान है। चलो बच्चों, विलय की प्रकृति बिल्कुल सॉलिड घुलना ही नहीं चाहे, मना कर दे भाई मैं तो तेरे में घुलूंगा ही नहीं, तो ध्यान रखना नेचर पे भी डिपेंड करता है।
कोई बात नहीं, ये भी सही है। विलायक की प्रकृति बिल्कुल, जो सॉल्वेंट है वो बोले मैं तो तेरे को नहीं घोलूंगा, तो उस पर भी डिपेंड तो करते ही ना, घोलने वाला होना चाहिए। पोलर पोलर में घूमता है, घुलता है, पढ़ा होगा ना। ध्रुवीय ध्रुवीय में घुलता है, अध्रुवीय अध्रुवीय में घुलता है। समझ लिए क्या है भाई, समझ लिए। विलायक की प्रकृति करता है, दाब पे नहीं करता है। अरे सॉलिड पे क्या दाब लगाओगे यार, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, गैस पे करता है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है बच्चों, third, third was correct answer. तो टेम्परेचर पे करता है, सॉलिड और सॉल्वेंट पे करता है, प्रेशर पे ये डिपेंड नहीं करते हैं। अरे भैया तन सबका स्वागत है भैया, सबका स्वागत है। हो गई आगे बढ़ी का, बुझला कि ना बुझला है? चलो पट्टो आगे बढ़ जाएं। चलो शेयर कर दो भाई, अपने भाइयों को बताना कि सर यहाँ पढ़ाते हैं, नर्सिंग की तैयारी करवाते हैं। हाँ भाई बड़ा फेमस सवाल है, जब भी मैं पढ़ाता हूँ ना, जब भी मैं पढ़ाता हूँ ना, एक बात हमेशा बोलता हूँ, पानी के अंदर गया और आसमान में गया, प्रेशर पे क्या फर्क पड़ता है। याद है बचपन में टेंथ क्लास में सवाल पढ़ रखा है कि अगर तू है ना जाके है ना, तू अगर क्या क्या कहते हैं यार, पर्वत पे जाके पहाड़ पे अगर तू खाना पकाए ना तो उसके अंदर बहुत टाइम लग जाता है, क्या रीजन है, ठीक है ना। तो देखो ये देखते हैं इसका आंसर कौन देता है। Low concentration of oxygen in the blood and tissues of people living at high altitude is due to, क्या बोल रहा है, ऊंचाई पर रहने वाले व्यक्तियों के ऊतकों एवं रक्त में ऑक्सीजन की कम सांद्रता का कारण क्या होता है? मतलब जो उनका ब्लड होता है ना बेटा, वो लिक्विड जैसा हो जाता है, मतलब बहुत ज्यादा दिक्कत होती है इनको, ऐसा क्यों होता है? तो कुल मिला के बोल रहा है ऊंचाई पे, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा तो बता क्या होगा। चलो भाई पढ़ो क्वेश्चन, हट जाता हूं मैं। सिक्स का आंसर कर दो, सिक्स का आंसर करो। देखो भाई जो ह्यूमन बॉडी होती है ना उसका टेम्परेचर फिक्स होता है, ज्यादा घटता बढ़ता नहीं है। बी आ रहे हैं क्या? बिल्कुल, प्रिया का, दुष्यंत का, प्रहलाद का, पुनीत का, भाई डी दे रहे हैं। तो कनक ने बी दिया है, निकिता ने डी दिया है, हीरू जाट ने सी दिया है, प्रिया ने बी, माया ने B, B B B B. अरे बिल्कुल बेटा ध्यान रखना, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना। जब आप पहाड़ के ऊपर की तरफ जाते हो तो ध्यान रखना प्रेशर कम होता चला जाता है, और जब गहराई में जाते हो तो प्रेशर बढ़ जाता है। आपको मैं समझा देता हूँ, देखो जब समुद्र में गोताखोर जाते हैं नीचे की तरफ, नीचे जाते हैं तो अगर अंदर जाएंगे ना तो वहाँ ऑक्सीजन बहुत कम होती है, तो क्या होता है ना बबल्स भर जाती है बॉडी में, तो वो ब्लास्ट हो सकती है क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो प्रेशर के बढ़ने से ध्यान देखो गोताखोर क्या करते हैं, अपने सिलेंडर में हीलियम वगैरह गैसें भर के लेके जाते हैं ताकि वो ऑक्सीजन आराम से ले सकें, ठीक है ना। क्योंकि हमारे अंदर बॉडी में जो ऑक्सीजन खुलती है ना वो एक फिक्स टेम्परेचर पे खुलती है, ऐसा नहीं होता टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है बहुत कम हो जाए। तो एक फिक्स मेंटेन दो वायुमंडलीय दाब होता है अपने अर्थ पे, मेनली दो वायुमंडलीय दाब होता है, नीचे जाओगे तो बढ़ता है, ऊपर जाओगे तो कम होता है। तो जब प्रेशर कम हो गया तो एक बात बताओ, चाहे अपने बॉडी का ब्लड हो, चाहे अपना खाने पकाने वाली बात आ जाए, कुछ भी आ जाए, तो कम वायुमंडलीय दाब के कारण होता है, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कारण ऐसा होता है। क्या सब बच्चों को समझ में आ गई मेरी बात, मैंने क्या बोला है? तो नीचे गहराई में जाओगे तो दाब बढ़ता है, ऊपर जाओगे तो दाब घटता है। समझ में आ गई बात, ठीक है।
बिल्कुल होती है बेटा, बिल्कुल क्लोटिंग हो जाती है, पूरे धब्बे धब्बे से अजीब अजीब सा चेहरा हो जाता है पूरा। चलो, हाइड्रोजन आमन का बनना, टूटना और मजबूत दृष्टिकोण, अच्छा ये अनुमान लगाने के लिए बोल रहा है, पढ़ना इसको। दृष्टिकोण रखते हुए अनुमान लगाया कि निम्नलिखित मिश्रण में कौन सा राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन दर्शाएगा। अब देखो भाई, ये तो रट्टा मारने वाला सवाल है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, आप लोगों ने इसको अगर पढ़ा होगा तो आप इसका जवाब दे दोगे। ध्यान रखना बेटा, ये धनात्मक की बात कर रहा है। जब मैं आपको थ्योरेटिकल पढ़ा रहा था तो वहां मैंने आपको पॉजिटिव डेरिवेशन वाले, धनात्मक विचलन वाले, ऋणात्मक विचलन वाले सब पढ़ा रखा है। तो आप प्लीज बताओ कुछ उसके लिए, किसके लिए? मैं समझा नहीं बेटा, वापस कर दो, वो मैसेज ऊपर चला गया। ठीक है, चलो भाई इसका आंसर बता दो मेरे को फास्ट। सेवन्थ का आंसर बताओ, सेवन्थ का आंसर बताओ। ये रट्टा मारने वाला सवाल है, ठीक है ना, ये आप याद कर लेना। सर क्लियर नहीं आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है क्लियर? अरे बच्चों कोई दिक्कत है क्या? थोड़ा सा तो देखो यार, इतने अच्छे से सब कुछ है। बी क्लोरोफॉर्म एसीटोन नहीं, पॉजिटिव डेफिनेशन होता है ये तो, पॉजिटिव पूछ रहा है मुझसे, धनात्मक। चलो भाई हो गया। चलो इसका आंसर मैं बताता हूँ, ध्यान रखना सेवन का मेथनॉल और एसीटोन है, ये पॉजिटिव डेविएशन वाले होते हैं बेटा, ठीक है, इनको आप याद रख लेना, ठीक है। सारे ये एग्जाम्पल है नेगेटिव और पॉजिटिव डेविएशन के, ये आप याद रखोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएं, बाकी सारे के सारे नेगेटिव डेविएशन के एग्जाम्पल है। अणुसंख्यक गुणधर्म, ये बहुत फेमस सवाल है। ये आपका एक एग्जाम हुआ था लैब असिस्टेंट वालों का, लास्ट ईयर हुआ था, इस साल भी हुआ था, इससे पहले भी हो रखा, उसमें सवाल पूछा गया था कि अणुसंख्यक गुणधर्म किस पर डिपेंड करते हैं। जो आपकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आपने पढ़ी है ना, याद है क्या, हिमांक में अवनमन, क्वथनांक में पढ़ा क्या है, सॉरी हिमांक में उन्नयन, क्वथनांक में अवनमन वगैरह पढ़ रखा होगा। सर लाइव क्लास के लिए बताओ, bsc nursing के लिए। देखो बेटा लाइव क्लास के लिए आपको मैंने बता दिया है, ऐप पर लाइव क्लास चलती है, रोज चलती है, बस आज नहीं हुई because of lack of time, बस ठीक है। चलो बाकी अगर किसी को लाइव क्लास लेनी है तो हमारा ऐप डाउनलोड कर लो बेटा, ठीक है। आप प्ले स्टोर पे जाओ, वहाँ लिखो GS Planet classes Jaipur, वहाँ पे लाइव क्लास आपको मिलेगी, ठीक है। और कोर्स को परचेज करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैंने पूरी ऑर्गेनिक की नेम रिएक्शन यहाँ पे आपको लाइव पढ़ाई थी, जहाँ तक मुझे याद है। हो गया, बताओ भाई, बिल्कुल इसका आंसर कोई गलत मत बताना भाई। प्रिया ने, शिव ने, शिवराज ने, दुष्यंत ने, धीरू ने, तनिषा, मनीषा, प्रहलाद, बिल्कुल प्रिया राठौड़, मोनिका शर्मा, सेव अंजलि, निकिता, माया, मुस्कान, काजल, बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे जो अधिकतर बच्चे जो आंसर कर रहे हैं वो बी कर रहे हैं, बिल्कुल आपके साथ जाएंगे विलेय कणों की संख्या पर। ध्यान रखना विलेय कणों की संख्या पर डिपेंड करता है, उनके भौतिक पे डिपेंड नहीं करता है, उनके नंबर कितने हैं। बिल्कुल देखो मास निकालते हो आप, सिंपल सी बात है, तो सॉलिड के पार्टिकल पे डिपेंड करता है सॉल्यूशन। क्लियर है? बिल्कुल क्या यहाँ तक सब बच्चों को समझ में आ गया? क्या अगले क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन कर जाए बच्चों? कोई डाउट हो यहाँ तक तो पूछ लो। और देखो बेटा सॉल्यूशन मैंने आपको पढ़ा रखा है, आप पूरा अच्छे से पढ़ के, अगर आप पढ़ के आए हो ना सॉल्यूशन में, सच बता रहा हूँ आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। हो गया या तुम्हारे मैसेज ऊपर चले जाते हैं? हाँ भाई, हाईएस्ट आपको बताना है कि उच्च क्वथनांक उच्च होगा, किस जलीय विलयन का क्वथनांक उच्च होना चाहिए? हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा? देखते हैं। क्वथनांक की बात कर रहा है, बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहा है। ऑनलाइन परीक्षा कितनी है कोर्स की और बैच कब से स्टार्ट किया गया बताना सर। न्यूमेरिकल इधर तीन से चार न्यूमेरिकल आते हैं एग्जाम में, ठीक है ना बेटा। बैच स्टार्ट हुए अभी आई थिंक एक महीने से ऊपर हो चुका है, अभी आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। Fifty I think forty fifty percent syllabus तो हो ही चुका है। और आपको अगर आप लोगे, ठीक है ना, तो जैसी लोगे आपको वीडियो जो भी रिकॉर्डेड वो भी मिल जाएगा और लाइव रोज चलती है वो भी आप अटेंड कर लोगे, ठीक है। आंसर करो बच्चों फटाफट, देखते हैं इसका आंसर कौन करता है। बहुत कॉमन सा सवाल है बच्चों, क्लियर है? बिल्कुल सी आ रहा है किसी का अभी? हाँ भाई हो गया बेटा, सेवन नाइन नाइन का कोर्स है, ठीक है ना, सेवन नाइन नाइन का हो गया। सी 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 सारे सी दे रहे हो। अरे बेटा सिंपल सी बात ध्यान रखो, क्वथनांक किसका ज्यादा होगा? जिसमें नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा होंगे। अब बता दो नंबर ऑफ आयंस चलो ज्यादा होंगे, ऐसे कर लो, जिसमें आयनों की संख्या ज्यादा हो। अब तुम देख लो किसमें आयन ज्यादा है, आयनों की संख्या ज्यादा हो। अब गलत मत करो भाई, अब निकाल दो। नाइस क्लास सर जी, बहुत बहुत धन्यवाद भाई, तुम सबका धन्यवाद। तुम सारे अच्छे से पढ़ोगे तो मजा आएगा। अब बता दो भाई, अब तो बता दो यार, ये तो बता भी दिया कि जिसमें आयन ज्यादा होंगे। ये बहुत ऐसे सवाल बहुत आते हैं भी एग्जाम में, बहुत आते हैं। बी, अरे देखो यार इसमें कितने हैं, Na plus O H minus, दो आयन है, ऐसे करना था। देखो इसमें देखो Na plus कितने हैं बेटा, दो हैं, SO4 two minus कितने हैं, एक है, टोटल तीन आयन इसके अंदर। ऐसे सवाल हो जाता है ये तो। अरे आगे का छोड़ो, क्या लिखा हुआ है उसको हटा दो, उसको जिसका ज्यादा आ जाए वो ध्यान रखना। इसमें दो आयन आ रहे हैं, इसमें देखो इसमें भी दो आ रहे हैं। अब कैसे सॉल्व कर रहे हो? अब से याद रखना नंबर ऑफ आयन ज्यादा होंगे तो उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा बच्चों, ठीक है।
बिल्कुल। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, देखो इस सेकंड वाला आ जाएगा, क्योंकि इसके अंदर नंबर ऑफ आयंस क्या है बेटा, ज्यादा आ रहे हैं, और जिसमें नंबर ऑफ आयंस ज्यादा होंगे वो उतना ही ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट रखेगा, उतनी ज्यादा क्वथनांक रखेगा। सिंपल सी बात है, जितने ज्यादा आयंस होंगे उतना ज्यादा गर्म करने में ज्यादा टाइम लगेगा, जितने कम होंगे उतना कम टाइम लगेगा। बताओ भाई, कर लोगे क्या बच्चा? कोई डाउट किसी भी प्रकार का? आगे बढ़ जाऊं। बी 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 आ गया सबका। क्वथनांक बता दो, क्वथनांक स्थिरांक। अरे यार ये तो रट्टा सवाल, देखो भाई अब ये, ये सवाल है ना भाई, सवाल नहीं है, मजाक है। चलो बताओ इसका, जल्दी से बता दो इसका आंसर, जल्दी से बता दो बच्चों। टेंथ का आंसर बताओ जल्दी से, सभी बच्चे दस नंबर का आंसर बता दो। लो भाई मेरी कॉफी की आवाज आएगी, ठीक है ना, उसके लिए सॉरी, अब तो आएगी वो। चलो मैं बंद कर दूंगा माइक। कौन सी बड़ी बात है, सॉल्व करो इसको, सॉल्व करो। क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक की इकाई क्या होगी बेटा? अब तो बता दो यार, ये तो आसान आसान सवाल अब आपको आने चाहिए। ए ये सबका सही होना चाहिए। ये तुम लोग इतने पढ़ाई करते हो क्या? मैं सच बता रहा हूँ, मैंने सॉल्यूशन का पूरी क्लास देख लो, आपको मजा आ जाएगा। और जिस बच्चे को डेमो लेना है बेटा, इसी चैनल पे ना मैंने पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के दस नेमिनेशन की वीडियो बना रखे हैं, आठ से दस क्लास बना रखी है, देख लेना, डेमो भी हो जाएगा तुम्हारा। है डेमो लेने की आदत बहुत ज़्यादा होती है बच्चों को, तुम लेना डेमो, ठीक है। ये आंसर सही है क्या बेटा? कर लोगे क्या? कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है? अब मुझे बता दो दस में से अब तक कितने लोगों ने कितना सही किया है, मुझे लिख के बताओ नीचे जल्दी से, कमेंट करो किसके दस में से कितने सही है। और ईमानदारी से, जो झूठ बोलेगा उसका नर्सिंग में एक सवाल गलत हो जाएगा एग्जाम में। और ऐसा मैं हर बार पूछूंगा, ध्यान है ना, टीचर की बात मानना तुम, है ना, गलती मत करना। बिल्कुल सबका वन, यस सर। बता दो मुझे जल्दी से अब किसके दस में से कितने सही हुए हैं। डन, ठीक है। सेवन, अमित ने बोला सर मेरे सेवन हुए हैं, विष्णु ने आठ बोला है। ईमानदारी होनी चाहिए। देखो सर आपकी वॉइस का टेक्सचर अच्छा लगता है, अच्छा धन्यवाद। अमित, प्रिया ने आठ किए, प्रिया ने आठ किए, राजेश ने सर मेरे चार हैं, शिवराज के चार छः हैं, शिव ठाकुर के सात हैं, कुमार के छः हैं, छः हैं। बिल्कुल दो तीन तो देखो भाई सबके गलत होंगे, वो मैं जानता हूँ। दस सिक्स है सेवन, ये क्या हुआ दस बिल्कुल सही सर मेरे सही हुए हैं दस में से सेवन, बिल्कुल। हम्म बढ़िया। देखो कुछ हो ना होना है, ईमानदारी रखनी जीवन बस, पता है।
भाई जो भी बच्चा नया है ना बेटा, मात्र सेवन नाइन नाइन का कोर्स है। कोई ये मत बोलना सर कोर्स बेच रहे हो क्या, हाँ भाई बेच रहे हैं, कोई बात नहीं। और ये आपको मिलेगा प्ले स्टोर पे जाओगे, लिखा होगा GS planet classes Jaipur, play store पे लिख देना, ऐप को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। नीचे लिंक वगैरह होगा, फोन नंबर भी दिए होंगे, आप कॉन्टेक्ट कर लेना, ठीक है बच्चों। bsc nursing कैसा कोर्स है? बढ़िया कोर्स है। ग्लूकोज विलयन की तनुता में 0.1, अब ये देखते कौन बताएगा, इसको थोड़ा छोटा करता हूं मैं, मेरी कॉफी में डिस्टर्बेंस आ गया। चलो बच्चों अब बता दो, in comparison to a 0.01 m solution of glucose, the depression in freezing point uh, 0.01 m MgCl2 solution is। और भाई इसको ग्लूकोज विलयन की तुलना में 0.01 m MgCl2 विलयन के हिमांक में अवनमन होगा, ग्लूकोज विलयन की तुलना में बोल रहे हैं। अरे सब में चल जाएगा, तुम चला लेना। bsc nursing कैसा कोर्स है क्या बताऊं, बहुत बढ़िया कोर्स है, सुंदर कोर्स है, अच्छा कोर्स है। जल्दी करो आंसर भाई इलेवेंथ का। ये अभी भी पढ़ाया था मैंने, जिसने क्वथनांक का समझा होगा वो हिमांक का समझ लेगा, आयंस पे डिपेंड करता है सिर्फ। सर आईफोन में ऐप चलेगा क्या? आईफोन का फोन करके पूछो यार एक बार, इस नंबर पे जो नंबर दे रखे हैं ना उन पे फोन करके पूछ लेना। चलो भाई इलेवन का आंसर बता दो। अब कैसे करोगे वो डिपेंड है। अरे यार देख लिया करो, नंबर ऑफ आयंस इसके ज्यादा हो रहे हैं बस। एंड्रॉइड में ही चलेगा अभी फिलहाल तो, आईफोन में यार घर में किसी से ले लो ना। बी दुगुना होगा, किसी का सही नहीं है, सब गलत हो। मुस्कान, तनिषा, कुलदीप, ये सब गलत हो, सब के सब, धीरू, सब गलत है। सी अमित सैनी 360 डिग्री सी आंसर दिया है। अरे कॉमन सेंस लगा यार, ग्लूकोज पूरा एक मोल ही होता है। अरे ग्लूकोज अगर पानी में डालो तो ग्लूकोज ही रहता है, समझ में आई बात? ठीक है ठीक है। अब सुनो ध्यान से, MgCl2 देखो कितने आयन इसके अंदर, Mg2 plus और Cl minus और C, तीन आयन है। तो एक बात बताओ, इसके हिमांक में अवनमन भी कितना होगा? तीन गुना होगा। क्लियर हो गया है? तो सिंपल सी बात है, ध्यान रखना तीन गुना होता है। अरे आयन से कंपेयर करके निकाल रखे हैं, सीधा निकालने का तरीका ये है, ठीक है। चलो भाई कर लो, ग्यारहवें का थर्ड होगा, सी आंसर है। एक दो बच्चे का सही हुआ, बाकी सबका गलत है। अब ये तो कोई मत बोले मैं दस में दस सही है।
अगला सवाल बड़ा बड़ा अच्छा सवाल है भाई। अचार बनाने के लिए कच्चे आम को नमक के सांद्र विलयन में रखने पर वो सिकुड़ जाता है, क्यों? मैंगो को अगर आप प्लेस करोगे कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में टू प्रिपेयर पिकल रिवल्स because, क्यों वो सिकुड़ जाता है? पढ़ो। बिल्कुल बहुत बच्चों का गलत था, मुझे पता है। आंसर करो जल्दी से, बताओ भाई ऐसा क्यों होता है? भाई देखो, जिसने ऑस्मोसिस पढ़ रखा है, ऑस्मोसिस वाली बात वो बता देगा। ये तो रिवर्स है, रिवर्स ऑस्मोसिस में तो क्या होता है, जो ऑस्मोसिस का वो रिवर्स काम इसमें होता है। अरे यार तुम क्या, तुम फालतू की बातें करने लगे, रहने दो ना यार, उसने बोल दिया बोल दिया, तुम लोग पीछे पड़ गए। अब तुमसे क्या लेना, तुम पढ़ाई पे ध्यान दो ना। इतनी अच्छे से पढ़ाई करो कि आईफोन लेने लायक ही बन जाओ सारे के सारे। और आईफोन में रखा भी कुछ नहीं है आजकल तो, पढ़ाई करो यार। डी बिल्कुल, दिनेश ने डी दिया है, प्रिया ने, प्रहलाद ने, अमित ने, बिल्कुल। तो यहाँ जो अधिकतर बच्चे उन सबका आंसर डी आ रहा है। बिल्कुल बेटा ध्यान रखना, ये सब परासरण के कारण होता है। ये सब किसके कारण होता है? It loss water due to osmosis के कारण होता है, ठीक है। कंसंट्रेशन में जब अंतर आ जाता है तब ऐसा होता है। आप सबको मैंने परासरण दाब या ऑस्मोटिक प्रेशर पढ़ा रखा है, अब वो जाके पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आई होप यहाँ तक समझ में आ गया होगा बेटा। नेक्स्ट तेरह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। जाओ तेरह नंबर थोड़ा लोचा आएगा, ऊपर नीचे थोड़ा सा ढंग से पढ़ना। क्या बोल, ओह ये क्या हो गया, ओह। At a given temperature, osmotic pressure of a concentrate solution substance, दिए गए ताप पर एक सांद्र विलयन के परासरण दाब की तुलना कीजिए। बताओ भाई क्या आंसर होगा इसके अंदर से, पढ़ो फटाफट इसको, पढ़ के ढंग से आंसर करो। मुझे हटना पड़ रहा है बार बार क्योंकि क्वेश्चन थोड़े बड़े हैं। हम्म, आपको बताना डाइल्यूट सॉल्यूशन का जो ऑस्मोसिस है वो क्या होता है, हायर होता है, इसमें बोल रहा है लो होता है। बिल्कुल नयन सर की सुपर क्लास में सब सुपर स्टडी करो, बिल्कुल थोड़ा पढ़ने पे ध्यान लगाओ यार।
चलो इसका आंसर मैं बताता हूँ, मुझे पता तुम सब गलत दोगे। देखो ध्यान रखना, जो डाइल्यूट सॉल्यूशन का विलयन होता है ना, उसका ऑस्मोसिस बहुत ज़्यादा हाई होता है, ध्यान रखना। प्रेशर अच्छे से लग पाता है बेटा, ऑस्मोटिक प्रेशर फास्ट लगता है, ठीक है ना, वो ध्यान रखना, यही होता है। ये सब पता क्वेश्चन मैं क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि देखो इसमें क्या ना चीजें ना सीधी सीधी पूछी जाती हैं। ये देखते कौन ढंग से पढ़ता, आराम से लो पाँच मिनट का टाइम, एक एक ऑप्शन पढ़ो, क्या बोल रहा है कि इसमें से कौन सा गलत पूछ रहा है, पहले तो ढंग से पढ़ो। देखो अगर आप ऐसे सवाल सॉल्व कर लोगे ना तो आसान सवाल आपको मजाक लगेंगे, सच बता रहा हूँ। आसान सवाल आप करके देखना, आपको लगे अरे यार ये कर लिया तो वो क्या है। आराम से पढ़ो, देखो कौन सा इसमें से गलत है और सही कौन सा है। इसका मतलब या तो गलत वाला पता होना चाहिए या तुम्हें सही वाला तीन पता होना चाहिए। करो एक बार इसको नोट करो ढंग से और देखो। अब कौन बताएगा, जल्दी बताओ मेरे को। यहाँ परासरण दाब का घटता हुआ क्रम पूछा है। परासरण दाब या जो आपका जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ आयन पे, ये मैं आपको बता देता हूँ अगर आप नहीं जानते हो, ठीक है ना। यहाँ pi equals to C R T का फॉर्मूला लिख रखा है, ठीक है, ऑस्मोसिस या ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला है यहाँ पे। बताओ भाई कौन बताएगा, पता नहीं यार किसका मुंह देखा था। <laughs> चलो अरे कोई बात नहीं, तो चलता है। बताओ इसमें गलत कौन से है। यार मैं स्क्रीन से मुझे बाहर जाना पड़ रहा है, अगली बार सवाल छोटे बनाऊंगा। हो गया? बी दिया एक बच्चे ने, बी विलियन के परासरण दाब। अरे ये तो सही है यार, क्या बात कर रहे हैं, पाई इक्वल्स टू, अरे गलत पूछा है, अरे ये तो सही है, अरे पागल हो गए क्या, pi equals to C R T तो होते हैं। और सारे सी देंगे, मैं जानता हूँ सारे बी देंगे अब, बहुत दो दो बी दो, बी तो सही है, अरे बी तो सही है यार, बी तो सही है, गलत पूछ रहा हूं मैं तो। सी, अरविंद जी ने सी दिया है, हे भगवान। अरे परासरण दाब का फॉर्मूला भूल गए क्या, pi equals to C R T famous formula है यार, बी तो सही है। ये देखो तीन आयन है, दो आयन, देखो इसमें दो आयन, इसमें और इसमें ज्यादा कौन होता है, केसीएल में दो आयन है, बीएसएल टू में तीन आयन, ये भी सही है यार। अब कौन सा बच गया, ये दोनों सही है। अब डी, वाह भगवान, एक किसी का नहीं आया, बाकी सब आ गए। अरे राउल्ट के अनुसार आप पढ़ रखे हो ना, विलयन के किसी वाष्पशील घटक का वाष्प दाब उसके मोल अनुपात का समानुपाती होता है। ये तो फेमस है, राउल्ट रोज का लोई क्या है, तो जो भी वाष्पशील घटक है, जो भी आपका जो वॉलेटाइल, जो भी आपका कंपोनेंट है वो किस पे डिपेंड करता है, मोल फ्रैक्शन पे। ये भी सही है। गलत क्या ये है?
बोल रहा है कि दो भिन्न विलायकों में बनाए गए समान मोलता के दो सुक्रोज विलयन के हिमांक अवनमन समान होंगे। नहीं भैया, अभी भी पढ़ा था, उनके पार्टिकल पे डिपेंड करता है। बोल रहा है सुक्रोज को अगर दो डिफरेंट डिफरेंट सॉल्वेंट में बनाया जाए, क्या उनके हिमांक में अवनमन, जो फ्रीजिंग पॉइंट का जो डिप्रेशन है वो क्या सेम आएगा क्या? नहीं भैया, अलग अलग आएगा। ये आंसर होगा, ये गलत है इसके अंदर, अलग अलग होगा ना। और सिंपल सी बात है यार, मुझे एक बार पानी में डाल दो, मुझे एक बार आग में डाल दो, क्या मेरी कंसंट्रेशन दोनों में सेम रहेगी क्या? नहीं ना, यहाँ पे भी तो वही बात हो रही है, सुक्रोज को हटा के मुझे रख दो। क्लियर है? मेरा यही था गुरुदेव। अब तो मैंने देखे ना आंसर, कुछ के तो थे, बाकी के तो पता नहीं क्या ही थे। थोड़ा सा पढ़ो ना यार, ये तो अब एक बात है, ये तो हलवा प्रश्न था, बस हम घबरा जाते हैं देख के यार ये तो बड़ा बड़ा आ गया तो छोड़ो है इसको, तो यार छोड़ना नहीं होता है। मजा आएगा देखो, ये क्लास है ना, हर क्लास के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई सी भी एग्जाम देता हो। ठीक है बच्चों, मजा आया? अरे ये सवाल करके तुम्हें मजा तो आ रहा है, समझ में तो आ रहा है। क्लास एमपी के लिए ले सकते हैं बेटा, आप पढ़ लो। आप तो देखो अपना सिलेबस मिला लो, सिलेबस क्या क्या है, केमिस्ट्री के चैप्टर कौन कौन से हैं। अरे बच्चों एक बात ध्यान रखो यार, आप चाहे इंडिया का कोई भी एग्जाम दो, आपने केमिस्ट्री के देखो तीस पैंतीस टॉपिक फिक्स होते हैं, ठीक है, इलेवंथ के और ट्वेल्थ के। तो आप क्या क्या करो, आप टॉपिक पढ़ लिया करो। ऐसा तो नहीं कि पीटेबल पढ़ा दिए तो bsc nursing के लिए अलग होती है, नीट के लिए अलग होती है, सबका सेम ही कॉन्सेप्ट होता है। चलो अगला, NaCl KCl K2 से वांट ऑफ कारक के मान, आई का मान पूछा है। अरे यार नंबर ऑफ आयंस पूछे हैं। हलवा प्रश्न, दैट इज हलवा, हलवा क्वेश्चन है ये। इसको गलत करोगे ना भगवान रसायन देता पाप देंगे, भगवान नागार्जुन भगवान पाप देंगे। मजा आ रहा है, चलो भाई बढ़िया है, ऐसे ही लेते रहो तुम मजे, फुल एंजॉयमेंट करो जीवन का, और अपने दोस्तों दोस्तों में थोड़ा शेयर किया करो, बताया करो सबको। टू फास्ट आंसर करो बच्चों। देखो भाई अपनी क्लास में संख्या हमेशा ना अच्छी खासी होनी चाहिए। हो गया बेटा, ये तो हलवा है यार, ये तो दे दो यार, ये हलवा खा लो यार प्लीज, कोई गलत मत करना। बहुत मजा आ रहा है, वाह भाई साहब वाह, मजे कर दिया। बी आ गया क्या? बिल्कुल, ये सबका। अरे देखो कितने आए ने यार, K plus C L minus, N A plus C L minus, देखो रे two K plus S O four two minus, तीन आयन इसमें, इसमें दो हैं।
बताओ जी, आया कि नहीं आया? आगे बढ़ जाएं। डन सर, आई होप यहां तक सबका सही हो गया हो। कौन सा कथन गलत है? विच ऑफ द, ये मैं तो नहीं पढ़ूंगा भाई, मैं देखो आप पढ़ो। वायुमंडलीय दाब परासरण दाब की इकाई समान होती है, मे भी हो सकता है, गलत पूछा है। प्रतिलोपन विलायक के अणु अर्धपारगम्य झिल्ली से निकलकर विलेय के कम सांद्रता वाले क्षेत्र से उच्च सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर गमन करते हैं, हाई से लो की तरफ जाते हैं। मोलर अवनमन स्थिरांक का मान विलायक की प्रकृति पर निर्भर करता है। The value of molar depression constant पे डिपेंड। फास्ट रिप्लाई करो जल्दी, 16 का आंसर करो भाई। चलो तुम्हें पता है पढ़ती तुम, अगर तुम्हें परासरण की इस अगर डेफिनेशन बताया ना ऑस्मोसिस वाली, तुम कर दोगे इस सवाल को। कर लगा क्या बच्चों, कर लिया? बिल्कुल यहां पर बी आंसर आ रहा है। अरे परासरण की पता होनी चाहिए। अरे बिल्कुल सब सही हो, अरे वाह मजा आ गया। बिल्कुल देखो आ तो गया ना प्रेशर, एटीएम दोनों की होती है यार, कौन मना कर रहा है, हम तो भाई बिल्कुल साथ में सही है। ये देखना, ये देखना, ये देखना, प्रतिलोपन परासरण क्या बोल रहा है, रिवर्स ऑस्मोसिस। पहले तो ऑस्मोसिस पता होना चाहिए, ये तो ऑस्मोसिस की बात कर गया, गलत बात कर गया बेटा। नहीं, कम से उच्च वाले पे नहीं, उच्च से कम वाला, तभी तो तू प्रेशर लगाता। अरे तूने पढ़ रखा होगा बचपन में, देख मैं तो बताता हूँ, ये पढ़ रखा है क्या भाई? देखो कम से लो तो वैसे ही जा रहा है, मुझे तो लो से, मुझे तो हाई से, सॉरी कम से ज्यादा वैसे ही जा रहा है, मुझे ज्यादा से लो पे क्या तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा, इधर रिवर्स करना पड़ेगा, इधर से प्रेशर लगाना पड़ेगा, रिवर्स ऑस्मोसिस करना पड़ेगा। कम सांद्रता से उच्च सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर जाती है कि नहीं, रिवर्स होता है इसका। बिल्कुल बिल्कुल बी। मोलर स्थिरांक का मान विलायक की प्रकृति, ये तो हमें पता है करती है भैया, सॉल्वेंट पे तो करती है। आखिरी वाला हमने तो पढ़ा ही नहीं। वाष्प दाब का अवशोषण में एक विमान, बिल्कुल वेपर प्रेशर का जो रिलेटिव आप पढ़ते हो ना, ये डायमेंशन लेस होती है, ध्यान रखना, वेपर प्रेशर ध्यान रखना, ये पढ़ा हुआ है ना, राउल्ट्स लॉ में पढ़ते हैं हम लोग। सत्रहवां क्वेश्चन बहुत फेमस सवाल है भाई, हेनरी लॉ। इस लॉ के पढ़ने के कारण ही ना कोल्ड ड्रिंक की बोतलों में गैस भर पाए हम लोग, इसलिए हम समुद्र के अंदर जा पाए। ये लॉ बहुत इंपॉर्टेंट था, हेनरी लॉ। बताओ भाई, के एच का मान, value of Henry constant K H, बताओ। ताप बढ़ाने पर बढ़ता है, ताप बढ़ाने पर कम होता है, स्थिर रहता है या पहले बढ़ता है या फिर घटता है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, देखते हैं इसका आंसर कौन से बताएगा।
बताओ भाई। ए बिल्कुल जिसने पढ़ रखा होगा टेम्परेचर प्रेशर दोनों, एक्चुअली प्रेशर वाला था, देखो ना, टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या हेनरी कांस्टेंट बढ़ता है क्या? ए ए ए बिल्कुल यार, हेनरी लॉ पढ़ते सबसे पहले दिमाग में यही आता है। बोला था नहीं साहब ने, कांस्टेंट होता है ना, याद करो हम सॉल्युबिलिटी की बात कर रहे थे, हम लिक्विड में गैस की सॉल्युबिलिटी की बात करते हैं, इसके अंदर लिक्विड प्लस गैस की, तो क्या होता है टेम्परेचर बढ़ाने पर ये हेनरी कांस्टेंट बढ़ता है, ध्यान रखना, ठीक है। बिल्कुल ए आंसर सही है। चलो भाई बी वाला देखते कौन देता है, बहुत फेमस सवाल है, बहुत फेमस सवाल है, 18 नंबर वाला सवाल। The value of Henry constant K H किस पर डिपेंड करती है, हेनरी स्थिरांक किस पर निर्भर करता है? जो गैसें ज़्यादा अच्छे से घुल जाती है, जो कम घुलती है, सभी के लिए सेम है, या फिर इसका कोई संबंध नहीं होता। ये बात तो गलत है कि गैसों के साथ कोई संबंध नहीं होता है। चलो तीन में से अब आपको एक आंसर चूज, एक इतनी मैंने आपकी हेल्प कर दी है। उच्च विलेयता वाली गैसों के लिए अधिक होता है, निम्न विलेयता वाली गैसों के लिए अधिक होता है। कॉमन सेंस लगा ले, अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा, टेम्परेचर बढ़ाने से अगर केएच बढ़ रहा है तो एक बात तो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना, तो गैस के लिए बिल्कुल क्या हो जाएगा, 9 के बाद एक भी सही नहीं हुए, कोई बात नहीं, कॉमन सेंस लगाओ, अच्छा सवाल है, हो जाएगा। सॉल्व करो बच्चों फटाफट। हेनरी स्थिरांक देखो ताप बढ़ाने पे बढ़ता है, इसका मतलब एक बात साफ हो गई कि गैस घुल नहीं रही है, तो ध्यान रखना, कॉमन सेंस लगाया तुम ताप बढ़ाया क्यों, घोलने के लिए बढ़ाया ना, थोड़ा सा दिमाग लगा अपना, मैं फिर बोल रहा हूँ अपने दिमाग का इस्तेमाल करो। अभी अभी आपने क्वेश्चन पढ़ के आए ऊपर कि या ताप बढ़ाने पे तो घुलता है, ताप बढ़ाने पे हेनरी स्थिरांक बढ़ता है, इसका मतलब एक बात साफ हो गई, कोई नहीं घुल रहा है, कोई नहीं विलय हो रहा है, नहीं सोल्यूबल हो रहा है, तभी तो दिक्कत आ रही है। तुम नहीं समझे यार, निम्न विलेयता वाली गैसों के लिए ये होता है, ध्यान रखना, तभी तो हम टेम्परेचर बढ़ा के केएच को बढ़ा रहे हैं। सबका गलत है, ए वे कुछ नहीं होगा, अरे हाई के लिए क्यों होगा यार, हाई के लिए नहीं होता है। अभी अभी मैंने आपको समझाया भी और बताया भी, फिर भी आप अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं कर पाए, गलत बात। ये देखते कौन करता है। दो पिस्टन लगा रखे हैं, एक ए, एक में फ्रेश वाटर है, एक में कंसंट्रेटेड सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन है, ठीक है। एक ए पिस्टन, एक बी पिस्टन। आपको बताना है कि परासरण के रिलेटेड क्या चीज में सही है और क्या गलत है, एक बार देख लो और पढ़ लो। चलो भाई फटाफट सॉल्व करो, थोड़ा पढ़ो आराम से, देखो क्या कर रखा है। इधर लो कंसंट्रेशन है, इधर कैसी कंसंट्रेशन है बच्चों, लो है इधर वाली, ध्यान रखना, ये वाली हाई कंसंट्रेशन वाला है। तो आप देख लो अब कैसे क्या होगा।
आज कहाँ से लाए क्वेश्चन? देखो भाई इससे तो ज़्यादा हार्ड कुछ नहीं बन सकता। कल आएंगे थोड़े और आसान, परसों आएंगे उससे भी ज़्यादा आसान, आराम से करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बच्चों। ठीक है बताओ, इसका पढ़ो यार, आराम से पढ़ो। आप सबने पढ़ रखा ऑस्मोसिस, पढ़ के आओ बेटा। ये पता मैं क्यों बता रहा हूँ, ताकि आपको बाद में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पता है बाद में कब, मतलब अगर आप ऐसे सवाल कर लोगे ना तो आप फिर वो इजी सवाल आराम से कर लोगे। बी बिल्कुल सही विकल्प कौन सा है, सिंपल सी बात बोल रहा है। देखो मैं आप समझाता हूँ और मैं पढ़ता हूँ, देखो ध्यान से देखो। डी को लॉक करूँ, नहीं यार बी को लॉक करना जरूरी है, मैं समझाता हूँ। देखो देखो पिस्टन बी पर अगर परासरण दाब से कम दाब लगाएं, मतलब यहाँ का दाब कम हो और यहाँ का ज्यादा हो, तो जल भाग ए से भाग बी की ओर जाएगा। देखो यदि पिस्टन बी पर परासरण दाब से कम दाब लगाया जाए तो जल भाग ए, जल भाग ए से भाग बी की ओर जाएगा, मतलब ये बोल रहा है इधर जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता बेटा, ये लो है और ये हाई कंसंट्रेशन है, लो वाला हाई की तरफ कैसे मूव ऑन करेगा, चाहे तू कितना ही प्रेशर लगा ले, गलत बात है। नहीं, अरे ये लो कंसंट्रेशन वाला है और ये हाई, अब हाई से मुझे कहाँ भेजना है, लो। देख पिस्टन बी पर परासरण दाब से अधिक दाब लगाया जाए, मतलब जो प्रेशर से ज्यादा लगा दिया जाए, तो जल भाग बी से भाग ए की ओर जाएगा। बिल्कुल बी से कहाँ चला जाएगा बेटा, ए की तरफ। अगर तू इधर की तरफ ज्यादा प्रेशर लगाएगा तो जो हाई कंसंट्रेशन जो वाटर आया ना वो कहाँ चला जाएगा, वापस ए में चला जाएगा। ठीक है ना, बिल्कुल बुक की लाइन है ये, तभी तो मैंने पढ़ाया ये सब। ए आंसर होगा। बोला कि बराबर लगाया तो जल भाग ए की हो जाएगा, नहीं भाई बराबर लगाया दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हटा इसको गलत हो गया। ए दाब के बराबर दाब लगाया जाए तो जल भाग ए से बी की ओर जाएगा, नहीं ये बात सब बात कर रहते हैं। सेकंड आंसर केवल सही है। ठीक है बेटा, ये पता है ये हाई लेवल के आखिरी क्वेश्चन है, इनसे ज़्यादा हाई आपके एग्जाम नहीं है। ये थ्योरेटिकल मैंने बताया, सॉल्यूशन बिल्कुल इतना थ्योरेटिकल तो नहीं था सर, बिल्कुल इसको तीन स्टेप में कवर करेंगे, जो मेरी आदत है, मैं हर बार आपको ऐसे ही पढ़ाऊंगा। पहले हम चलेंगे हाई लेवल पे, फिर हम आएंगे मीडियम पे, और आखिरी में आएंगे लो लेवल पे। याद है हमने सॉलिड स्टेट इसी तरीके से कवर किया था सारे क्वेश्चन, पहले नॉर्मल पढ़े, फिर मीडियम पढ़े, फिर हाई पढ़े। तो इस तरीके से कवर करते हुए चलेंगे तो दिक्कत नहीं आने वाली बच्चों, ठीक है ना। तो मैंने सही से नहीं पढ़ा था ये वाला, पढ़ा करो भाई। देखो भाई सिंपल सी बात ध्यान रखो, क्वेश्चन का आंसर जल्दी देना जरूरी नहीं होता है, कभी नहीं, सही देना जरूरी होता है। ठीक है बच्चों, चलिए I hope यहां तक आपको हर एक क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट नंबर बदल दिया मेरे क्वेश्चन का, चोट हो गई है तो मेरे साथ, चोट हो गई भैया, चोट हो गई, चोट हो गई। ये क्या हो गया, पच्चीस छब्बीस, अच्छा एक दो क्वेश्चन हटा देंगे मेरे यार, ये तो चोट कर दी मेरे साथ, क्या हो गया। चलो बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर करो आप लोग, ये वाला ट्वेंटी एट का करो, चलो हटाओ।
ट्वेंटी एट वाला, हिंदी मीडियम वाले प्लीज थोड़ा एडजस्ट करना। चलो ट्वेंटी एट का आंसर बता दो जल्दी सही से। क्या बोल रहा है कि बेंजीन के दो अणुओं के मध्य अंतराणविक बल होगा, मतलब इसके बीच में इंट्रामोलिकुलर फोर्स है। मैं आपको बोल के सुना देता हूँ, उतनी प्रबल है जितने दो टोलिन अणुओं के मध्य बेंजीन और टोलिन के मिश्रण के लिए निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है। बोल रहा है कि बेंजीन और जो टोलिन का जो मिश्रण है इसके लिए क्या बात इसमें से सही नहीं है, क्या सही नहीं है। मतलब अगर आप ये जानते हो ना कि इनके बीच में ये कैसे विलयन है, बेंजीन और टोलिन, अगर आपको ये पता है कि आदर्श विलयन है अनादर्श विलयन है, आइडियल सॉल्यूशन है या फिर ये नॉन आइडियल सॉल्यूशन है, अगर आप ये बात जानते हो बेटा सी एस थ्री है, बस आप इतना पता लगा लो कि भैया ये आइडियल है या नॉन आइडियल है, ठीक है ना, ये आदर्श है या अनादर्श है। ये कौन है भैया? बेटा ये कौन सी भाषा का तू प्रयोग कर रहा है यहाँ पे? देख आज के बाद तू इस चैनल पे नहीं कर पाएगा। आप ऐसी भाषा का प्लीज यूज ना करें बच्चों, गलत बात नहीं यहाँ पे। हो गया। इसमें दो आंसर, एक से ज्यादा आंसर सही है, एक से ज्यादा सही है, एक से ज्यादा सही। अब बताओ भाई, एक से ज्यादा सही, जो जानता है ना कि इन दोनों के बीच में क्या होता है, आदर्श होते हैं अनादर्श होते हैं, वो कर लेगा। करके देखो फटाफट, चलो जल्दी करो। अरे पढ़ाई करो यार। टोल्यूइन हो गया ना, टोल्यूइन ये बेंजीन, और ये दोनों आइडियल सॉल्यूशन होते हैं यार। कैसे होते हैं आइडियल? तो कंफर्म है आइडियल के लिए ये भी बात सही है और ये भी बात सही है, लेकिन ध्यान रखो न्यूनतम क्वथनांक की स्थिरकाई नहीं, आदर्श विलयन नहीं बनाएंगे, बनाएंगे यार, दोनों गलत है, दो ऑप्शन सही थे इसके अंदर, ठीक है, क्लियर है बच्चों? चलो, क्या यहां तक आप लोगों को बातें समझ में आ गई? फटाफट एक बार इस क्वेश्चन को फिर से पढ़ लो सारे बच्चे। क्या बच्चों? चलो नेक्स्ट, अब देखते कोई अच्छा क्वेश्चन और मिल जाए मेरे को, मैं करवा देता हूँ उनको।
ये ट्वेंटी नाइन पूरा है। तो यार ये मेरी पीडीएफ में क्या हो गया, मुझे गुस्सा आ रहा है। चलो थर्टी से करते हैं, थर्टी से बिल्कुल सही है, कोई बात नहीं, वो क्वेश्चन मैं आपको भेज दूंगा, आप कर लेना। आ जाओ बेटा थर्टी क्वेश्चन आ जाओ। Van't Hoff factor I is given by the expression, van't Hoff कारक किस किस व्यंजक द्वारा दिया जाता है? अरे भैया ये तो भैया अपनी एनसीईआरटी में साफ साफ परिभाषा के रूप में लिखा हुआ है, ठीक है, करो सॉल्व फटाफट। चलिए फटाफट इसका आंसर कीजिए। एक अब से एक से ज्यादा आंसर, एक से ज्यादा आंसर है, ध्यान रखना। देखते कौन एक से ज्यादा आंसर देता है। ऐसे भी तो आते हैं, ऑप्शन बन जाता है, first second, second third, third fourth, first fourth, तो ऐसे बना रखा है। देखो इसमें एक से ज्यादा आंसर, तीस के बाद जितने भी आएंगे, अट्ठाईस के बाद सारे एक से ज्यादा वाले हैं। चलो करके दिखाओ, दो आंसर इसके अंदर होंगे, कौन कौन सा। और ये तो फॉर्मूला है यार, ये तो आपके एनसीईआरटी का फॉर्मूला है। जल्दी से, अरे आई याद है क्या, आई याद है क्या, करो फटाफट यार। फोर्थ, बिल्कुल ए तो सही है, किसने दिया है, हेमराज ने। थ्री और फोर मत पढ़ो आप, मत पढ़ो, बहुत बढ़िया, मत पढ़ के आओ, ऐसी हालत हो जाएंगे फिर। ये तो देना चाहिए आप लोगों को, ये तो आपको देना होना चाहिए। क्या समझ में आ गया, क्लियर है बच्चों? क्या यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया क्या बच्चों? फर्स्ट सेकंड ए और सी, मुस्कान ने दिया ए और सी, बहुत बढ़िया। अरे बेटा ये आई बराबर लिखा होगा, देखो सामान्य नॉर्मल बट्टा एबनॉर्मल, ये पढ़ रखा होगा, सामान्य बट्टा असामान्य, मोलर द्रव्यमान, नॉर्मल मोलर मास और एबनॉर्मल वाला। और एक और पढ़ रखा होगा ऑब्जर्व्ड, प्रेक्षित बट्टा ऑब्जर्व्ड वाला अपॉन कैलकुलेटेड वाले की बात करते हैं। ये ध्यान रखना, ये तो गलत है, ये प्रेक्षित बट्टा परिकलित, थर्ड, फर्स्ट और थर्ड याद रखो बेटा, जब ऐसे सवाल आते हैं तो दिक्कत हो जाती है। सॉल्यूशन में इससे बाहर कोई थ्योरेटिकल सवाल नहीं जाता है, बाकी सब आराम आराम से। देखो इतने हार्ड भी नहीं आएंगे आपके, मैं सच बताऊँ ना अब, लेकिन मैं हार्ड इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि हार्ड पढ़ोगे तो आसान हो जाएगा, ईजी वाला वैसे हो जाता है। आप तो देखो इस चैप्टर के अंदर एक बात आ रहा हूँ, सारे फॉर्मूले याद रखो अच्छे से, ठीक है। आइडियल और नॉन आइडियल के बारे में भी ध्यान रखो अच्छे से। क्लियर हो गया? ओके सर जी, बताओ क्या मेरी बात सब बच्चों को समझ में आई है? कोई डाउट है प्रकार से? संख्या कम मत होने दो यार, आप देखो मेरे पास सर आएंगे, देखो आते ही नहीं आते हैं, आपके लिए आएंगे। Isotone, isotonic solution must have the same समप्रसारी विलयन में क्या समान होते हैं, बताओ भाई। अब थर्टी वन का आंसर बता दो जल्दी से।
हो गया? थर्टी वन का आंसर बोलो बच्चों, एक से ज्यादा सही है। थर्टी वन पढ़ रखा है क्या सबने? बिल्कुल बिल्कुल, वीआईपी सचिन ने सबको लिख के भेज दिया है। क्या सचिन तू पहले भी मुझसे पढ़ता था ना? और ये ध्यान रखना, समप्रसारी विलयन ध्यान रखना, ये याद करने वाली चीज याद कर लेना। आइसोटोनिक जो सॉल्यूशन होते हैं उसमें डेंसिटी ज्यादा होती है और क्वथनांक में उन्नयन, उनका जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है वो भी ज्यादा होता है। ये मैं बताता हूँ, कोई बात नहीं, अगर आपको नहीं आता है तो कोई बात नहीं, ये आंसर मैं बताता हूँ आपको। थर्टी वन आप याद रखना, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल। सेकंड और थर्ड दोनों सही है। Which of the following binary mixture will have same composition liquid and vapor phase? किसका समान होगा भाई, बता दो जल्दी से। थर्टी टू का आंसर जल्दी से कर दो मेरे को। द्रव और वाष्प अवस्था में समान होगा, बता दो जल्दी से। मैं आपको बताऊं, बिल्कुल सचिन तो बहुत पढ़ने में बढ़िया था, मुझे बात याद है। सी और डी ना, एक बात ध्यान रखना, मैं आपको याद करवा देता हूँ, आइडियल सॉल्यूशन में ऐसा नहीं होता है। चलो अब बता दो, द्रव और वाष्प अवस्था में समान होंगे। वाले नहीं होंगे। देखो तो देखो बेटा एक बात बताओ यार, जल और नाइट्रिक एसिड और जल और एथेनॉल, ये जो ऑप्शन है ये ध्यान रख लेना, ये एक्चुअल में नॉन आइडियल सॉल्यूशन होते हैं। इनकी चाहे वेपर फेज हो चाहे लिक्विड फॉर्म हो, इनका जो कंपोजिशन है, देखो which following binary mixture will have same composition, का कंपोजिशन हमेशा क्या होता है, सेम होता है। ये ध्यान रखना। देखो ये थोड़ी याद करने वाली चीज़ है, आप याद कर लेना, अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं, आप ध्यान रखना ऐसा सवाल होगा, ठीक है। थर्टी थ्री समप्रसारी विलयन में, ये सब देखो भाई सब आ रखा सवाल है। आइसोटोनिक सॉल्यूशन में क्या होता है बताओ भाई, एक से ज्यादा सही है बेटा, एक से ज्यादा सही आंसर हो जाएगा। समप्रसारी विलयन में देखो क्या होगा, विलय विलायक समान हो भी सकते हो, नहीं भी लिखा हुआ, ठीक है ना। चलो करो फटाफट, अब संख्या कम नहीं होनी चाहिए भाई, इसके बाद फिजिक्स की क्लास है, एक दो क्वेश्चन और बचे अपने तो, ठीक है। कुछ देर आपको वेट करना पड़ेगा।
बताओ भाई हो गया। बी एंड सी बिल्कुल किसने दिया ये? बिल्कुल बिल्कुल सेकंड थर्ड निकिता। और ये बहुत आसान है, देखो समप्रसारी विलयन में जो आइसोटोनिक सॉल्यूशन होता है, बिल्कुल आपने सही बोला है। Solute and solvent both are same, विलय और विलायक वही होते हैं। ऑस्मोटिक प्रेशर इज सेम, परासरण दाब समान होता है। Solute and solvent may or not be same, विलय और विलायक समान हो भी सकते हैं और नहीं भी। Solute is always same, solvent may be different, विलय सदैव समान है, विलायक अलग अलग होता है। बिल्कुल सबका सही है, बी और सी वाले बच्चे बिल्कुल सही। अरे ध्यान रखना, ये क्यों होगा सेम, क्योंकि दोनों सॉल्यूशन क्या है, सेम ही तो है। तो बताओ जो उसका ऑस्मोटिक प्रेशर होगा क्या होगा, सेम हो सकता है। अब देखो विलय विलायक सेम भी हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, ये दोनों बात ध्यान रखना। बताओ भाई हो गया, क्लियर है बच्चों, कर लोगे। थर्टी फोर आइडियल सॉल्यूशन के लिए बोल रहे हैं, बताओ कौन सा कर्व बिल्कुल सही है। दो कर्व इसके अंदर सही हो सकते हैं, आप बताओ। इसने पढ़ रखा हो, अरे भैया ये तो आसान सा है। आइडियल के लिए बताना, आइडियल के लिए बस अभी होने वाला खत्म। ये दिख तो रहा है आप लोगों को? अरे बच्चों दिख रहा है ना, या बड़ा करूं मैं भी? अरे आइडियल का या ग्राफ नहीं पढ़ा क्या तुम लोगों ने? मुझे नहीं पता तुम क्या कर रहे हो। अरे बच्चों आइडियल का ग्राफ नहीं पढ़ा क्या तुम लोगों ने? आइडियल ग्राफ बिल्कुल स्ट्रेट जाता है, बी दिया है, बी कैसे आएगा? मैं आपको बता देता हूँ, आपको याद करवा देता हूँ। देखो मैं आपको फिर बताता हूँ, देखो सुनो, आपने पढ़ रखा होगा बेटा, देखो ऐसे, देखो याद करो, ऐसा ग्राफ पढ़ रखा है कि आपने? ये आइडियल का होता है, अगर इससे ऊपर जाता है तो वो कौन सा होता है, पॉजिटिव डेविएशन, और नीचे जाता है तो नेगेटिव डेविएशन, ऋणात्मक विचलन, ऊपर वाला धनात्मक विचलन। तो जो जिसका स्ट्रेट ग्राफ आता है, चाहे ऐसे आ जाए चाहे आपका ग्राफ ऐसे आ जाए, दोनों के दोनों ग्राफ क्या है बेटा, सही है। क्लियर हो गया क्या, समझ गए? फर्स्ट और फोर्थ, अरे यार आइडियल का पढ़ा था ना आप लोगों ने, स्ट्रेट आता है, ऊपर चला जाता है तो पॉजिटिव का, नीचे आता है तो नेगेटिव का। देखो सवाल में कुछ नहीं है, सवाल में रत्ती भर कुछ नहीं है, बस आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। ग्राफ सब ग्राफ से पढ़ाते हैं, जो भी टीचर पढ़ाएगा ना हमेशा आइडियल को बताएगा, देखो बेटा आइडियल ग्राफ बिल्कुल स्ट्रेट जाता है, ठीक है ना, और देखो थोड़ा सा ऊपर गया थोड़ा सा नीचे गया, तो ऊपर वाला किसका होता है पॉजिटिव का, नीचे वाला किसका होता है नेगेटिव। बस हो गया, वन एंड फोर्थ होगा, ठीक है। आखिरी सवाल।
आज भेज दूंगा, इसको पढ़ लेना, ये आपको मिल जाएगा। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आर ऑब्जर्व्ड व्हेन, अणुसंख्य गुणधर्म तब प्रेक्षित होते हैं तब जब दो आंसर सही हैं। बताओ भाई कब प्रेक्षित करोगे, कौन सा है? थर्टी फाइव, जल्दी करो। कॉल करो यार, बताओ भाई। पीडीएफ दे दूंगा, अभी भी दे दूंगा यार, घर जाते भेज दूंगा, dinesh sir को बोल दूंगा भेज देंगे। बताओ अणुसंख्य गुणधर्म कब प्रेक्षित होते हैं? फर्स्ट और फोर्थ। वाष्पशील को वाष्पशील में ही नहीं यार, फोर्थ तो नहीं होगा। आज ऐप पर क्लास नहीं होगी बेटा, सॉरी ना, क्योंकि मेरे पास फिजिक्स क्लास है, आज ऐप पर क्लास नहीं हो सकती, ठीक है। ऐप पर क्लास कल से होगी, टाइम टाइम बता दिया जाएगा। हो गया? ए और सी नहीं, मैं आपको बताता हूँ, नहीं यार ऐसे नहीं होता है। देखो बेटा, आपको फिर पढ़ने का तरीका बताऊंगा, उस तरीके से पढ़ाई करना, आपका कुछ भी टेंशन नहीं होने वाला है, ठीक है ना। चलो, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आर ऑब्जर्व्ड व्हेन, अणुसंख्य गुणधर्म कब प्रेक्षित होते हैं? किसी अवाष्पशील ठोस को वाष्पशील द्रव में घोला जाता है। Non volatile solid dissolve in a volatile liquid, बिल्कुल एक वॉलेटाइल होना चाहिए और एक नॉन वॉलेटाइल होना चाहिए, तभी तो प्रेक्षित करोगे, बिल्कुल सही बात है। किसी अवाष्पशील द्रव को एक वाष्पशील द्रव में, बिल्कुल ये भी होता है, और एक वॉलेटाइल होना चाहिए, एक नॉन वॉलेटाइल होना चाहिए, एक वाष्प बन जाना चाहिए, एक नहीं बननी चाहिए। ले रहे हैं? देखो, किसी गैस को अवाष्प द्रव में घोला जाए, नहीं, क्या ये नहीं, ऐसा कुछ मुझे नहीं पता गैस को क्या बोल रखा है इसने, होगा कि नहीं होगा, वॉलेटाइल है या नहीं है, नहीं पता। एक वाष्प द्रव को एक अन्य वाष्प द्रव में, नहीं, ये भी गलत है। ध्यान रखना एक वॉलेटाइल होना चाहिए, एक नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। बताओ बच्चों, समझ में आ गई क्या बात? क्लियर है? वन एंड टू।
क्या यहाँ तक सब बच्चों को समझ में आ गया? कर लोगे आराम से, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, किसी प्रकार की समस्या, कोई टेंशन कुछ नहीं है, सब बढ़िया है। देखो बच्चों, मेरे बाद जो क्लास होगी बिल्कुल दिनेश बॉस, वाह क्या नाम रखा है। चलो भाई, तो यहाँ तक आप लोग का क्लियर हो गया होगा बेटा। अब एक बात और आपको मैं बता देता हूँ बेटा, आपको पढ़ने का तरीका बदलना पड़ेगा, थोड़ा सा अच्छे से पढ़ाई करो बच्चों। देखो भाई, स्टडी जो प्लान है वो अच्छे से होना चाहिए। मैं आपको बता देता हूँ, जो बच्चे ऐप से पढ़ रहे हैं, स्टडी प्लान अच्छे से होना चाहिए। इस प्लान को अपनाओ, मैं आपको जो बता रहा हूँ आप वो करो, आपका सिलेक्शन कहीं नहीं जाने वाला। सिस्टमेटिक पढ़ाई करो, सिस्टमेटिक टाइम बिताओ, जैसे भी आपका टाइम हो। मैं आपको बता देता हूँ आपका सिस्टमेटिक टाइम क्या होना चाहिए। देखो बच्चों, सबसे पहले ऐसा कोई कंपलसरी नहीं कि सर सुबह उठेंगे, दस मिनट तो ब्रश करेंगे, दस मिनट नहाएंगे धोएंगे, दस मिनट चाय पियेंगे, कोई टाइम टेबल नहीं होता है। जब टाइम मिले पढ़ाई करो, जो टाइम मिले स्टडी करो। दूसरी बात, ऐप पर, अगर आप ऐप पर क्लास ले रहे हो, आप यूट्यूब पर क्लास ले रहे हो, यूट्यूब ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर केवल पाँच ओवर का समय बिताएं। कल कितने घंटे का बेटा? पाँच घंटे मैंने इसलिए बोला है क्योंकि देखो डीटीएस भी हो जाती है, फिर बायो की क्लास, फिजिक्स की क्लास, केमिस्ट्री की क्लास, ऐसे बच्चे भी पढ़ते हैं। तो देखो बच्चों, आप लोग को अपना पाँच और आप ऐप और यूट्यूब पर बिताओगे, ये बात कंफर्म है, कंफर्म बात है, ठीक है ना। इस पाँच घंटे के बाद में आप लोग अगर हर बच्चा, कोई बच्चा हो, अगर वो दस घंटे अपनी सेल्फ स्टडी करता है, सेल्फ स्टडी करता है और खुद के नोट्स बनाता है, नोट्स नोट्स खुद के बना रहा है, नोट्स इटसेल्फ, अगर वो खुद के नोट्स बना रहा है, उसको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। समझ में आ गई बात? ठीक है, एक सिस्टमेटिक तरीका होना चाहिए। मान लो आप न्यू हो तो सर क्या करें, तो आप एक काम कर सकते हो, लो रोज एक लाइव वीडियो देखो हर एक का, फिर आप एक रिकॉर्डेड क्लास देखो, तो ये टाइम आपका पाँच घंटे से सात ओवर का हो जाएगा। जो बच्चे अभी से पढ़ना स्टार्ट करें, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो मेरे कहने का मतलब ये बेटा कि जब टाइम मिले आप पढ़ाई करो, अपने टाइम को ख़राब मत करो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट, जो पुराने बच्चे हैं वो पाँच घंटे अपना ऐप और यूट्यूब पर बिता लें, बाकी सारा टाइम अपने सेल्फ स्टडी पे ध्यान दें, अपने क्वेश्चन प्रैक्टिस पे बार बार रिवीजन करें। जो नोट्स भेजे गए हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, तुम कितना वीडियो को देख के खुद लिखते हो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो भैया, मेरा लिखा हुआ मेरा मेरा है, वो वो आपका नहीं है। मेरी बात मेरे बात होगी फिजिक्स क्लास, मेरा लिखा हुआ मेरा है, वो आपका नहीं है, मैं फिर बोल रहा हूँ, ठीक है।
समझ में आई बात? तो आप थोड़ा सा ध्यान रखो बच्चों, आप खुद लिखो। बच्चे मुझे बोलते हैं टाइम नहीं मिलता। क्या टाइम नहीं मिलता यार, अभी दो महीने का तुम्हारे पास टाइम है ना, उसको तुम व्यतीत करो ना। एक एक घंटा वीडियो देख के लिखो, क्या होगा ज्यादा, आधे घंटा रोज का लग जाएगा एक्स्ट्रा। नोट्स मांगोगे उससे क्या होगा, नोट्स तो दे दिए मैंने तो डाला टेलीग्राम पे, ले लो। लेकिन खुद का खुद का होता है, एक बात जीवन में ध्यान रखना, जो खुद का काम नहीं करता है बिल्कुल, अरे सब अलग से लेके क्या करेगा, एक बात बता यार, हाँ, कोर्स इतने का उसमें तू आधे चार सौ रुपये दे के लेगा, इससे अच्छा दोनों ही ले लेना, ठीक है। क्या मेरी बात समझ में आ गई बच्चों? तो ये है। और देखो अब आपको पढ़ना कैसे है, मैं केमिस्ट्री पढ़ाता हूं तो मैं केमिस्ट्री के बारे में आपको बता देता हूं। केमिस्ट्री के बारे में देखो बेटा, पहला ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कैसे पढ़नी है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री केवल वीडियो से ही देख के पढ़ना है, वीडियो प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस। मेरी बात समझ में आ गई? इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस जब मैं आपको कराऊंगा तो उसके खूब क्वेश्चन कराऊंगा, आपको दिक्कत नहीं होगी। आप साथ में प्रैक्टिस करते रहो, आप क्वेश्चन सीरीज साथ में करते रहो, है ना। लेकिन आपको जो पोर्शन पे ध्यान देना है वो है इनऑर्गेनिक बच्चों, ये आपको खुद करना है, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक होता है जैसे इसके अंदर कौन कौन से आते हैं, डी और एफ ब्लॉक आता है, इसमें सरफेस भी हम मैं डाल देता हूँ, ठीक है ना। सरफेस मेरे बाद बस फिजिक्स की क्लास होगी, थोड़ा सा मैं आपका टाइम ले रहा हूँ। बार बार बच्चे मेरे को एक बात बोलते हैं, सर पढ़ाता तो कैसे क्या करना है, सब बता रहा हूँ। कोऑर्डिनेशन, आप इसके अंदर पॉलीमर को भी मैं ऐड कर रहा हूँ, इसके अंदर मैं बायोमोलिक्यूल को भी ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। देखो बच्चों ये वो चैप्टर हैं जो आपको खुद को करने हैं, खुद समझते हो, एक एक लाइन एनसीईआरटी की कवर होनी चाहिए, ये आप सेल्फ पढ़ सकते हो, मैंने तो पढ़ा रखा है नो डाउट, लेकिन आप ये लाइनें सेल्फ पढ़ सकते हो, एक एक लाइन टू लाइन पढ़ो। एनसीईआरटी किताब लो, Biology की लो, फिजिक्स की लो या केमिस्ट्री की लो, लाइन टू लाइन इनको निपटाओ, क्योंकि ये वो टॉपिक है जहां से आपके क्वेश्चन नहीं जाने चाहिए किसी भी कीमत पे, ठीक है ना। थर्ड पोर्शन आता है फिजिकल का। अगर बच्चों मैं फिजिकल केमिस्ट्री की बात करूं तो यहां पे देखो एक सेक्शन आता है थ्योरेटिकल का, सबसे आसान आता है इसी से, और एक आता है इसका न्यूमेरिकल पोर्शन। देखो बच्चों जब इसमें से न्यूमेरिकल आता है, न्यूमेरिकल जो इसमें से आता है, देखो तीन से चार न्यूमेरिकल और फिक्स चार चैप्टर हैं, solid state, solution, chemical kinetics और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रो मैंने बहुत शानदार तरीके से आपको पढ़ाई दी, ठीक है ना। बिल्कुल आप फिजिकल में जितना मैंने पढ़ाया है नोट्स में या फिर जितना वीडियो में पढ़ाया उतना सफिशिएंट है। आप चाहो तो इसकी एनसीईआरटी मत पढ़ना, आप फिजिकल के एनसीईआरटी मत पढ़ो, आप ऑर्गेनिक के एनसीईआरटी मत पढ़ो, मैं बिल्कुल प्रीफर नहीं करता। लेकिन इनऑर्गेनिक के चैप्टर के एनसीईआरटी लाइन टू लाइन बिल्कुल।
और जितना मैंने पी ब्लॉक पढ़ा है आप देखते चलो, आप पढ़ते चले जाओ, ठीक है ना। पी ब्लॉक वापस से पूरा पढ़ेंगे कि वो केवल सेवेंटी परसेंट थर्टी परसेंट अभी और एक्स्ट्रा ऐड करेंगे, ठीक है ना। ये जो चैप्टर है बच्चों, ये आपको एनसीईआरटी से बिल्कुल लाइन टू लाइन पढ़नी है। ऑर्गेनिक और ये फिजिकल आप लाइन टू लाइन मत पढ़ो, आपकी इच्छा है, आप नहीं जानते तो रहने दो, वो मैं खुद करवा दूंगा, ठीक है बच्चों। चलिए आई होप आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी, देख लो एक बार। अब मुझे हेलो, मेरी आवाज आ रही है? आ रही है बेटा? चलो बेटा कोई बच्चों आवाज आ रही है क्या? एक्चुअल बच्चों कुछ पता नहीं क्या है, इंटरनेट की दिक्कत हो रही है बार बार, वीडियो रुक रहा है बार बार, है ना। तो आज इंटरनेट चेक करना पड़ेगा हमें, मुझे नहीं समझ में आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है। हाँ तो बेटा इंटरनेट की दिक्कत है, ये जो आपकी फिजिक्स की क्लास है वो आपकी कल हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि आज इंटरनेट की थोड़ी दिक्कत आ रही है, वीडियो बार बार बीच में पोज हो रहा है, ठीक है बच्चों। Okay, all the best.